नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BK Allrounder चैनल पर। दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं doxylab कैप्सूल के बारे में पूरी जानकारी। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है कि आप वीडियो को पूरा देखें और अभी तक यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आने वाले हर नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है doxylab कैप्सूल दोस्तों। और बात कर लें इसके साल्ट की तो एमब्रॉक्सील हाइड्रोक्लोराइड 7.5 एमजी इस कैप्सूल के, इस कैप्सूल के अंदर होता है प्रति कैप्सूल में, और 100 एमजी डॉक्सीसाइक्लिन प्रति कैप्सूल में होता है। और लैबोरेट फार्मास्यूटिकल्स इंडिया लिमिटेड कंपनी इसको बनाती है और 58 रुपीज़ पर 10 कैप्सूल इसका रेट है। 10 कैप्सूल अट्ठावन रुपये के इसका ये रेट है इस समय जो मेरे पास है इसका। बात कर लेते हैं दोस्तों इसके यूजेस के बारे में कि किन किन समस्याओं में आप इसको यूज कर सकते हैं। तो इसका इस्तेमाल दोस्तों आप दाद, खाज, खुजली, सांस की समस्या हो, खांसी आ रही हो और बलगम हो तो बलगम को बाहर निकालने के लिए इस कैप्सूल का आप इस्तेमाल दिन में दो बार कर सकते हैं, सुबह और शाम। दोस्तों इसमें एम्ब्रोक्सिल होने के कारण ये बलगम को निकालने के लिए बहुत ही बढ़िया होता है और सांस की समस्या में भी बहुत ही बढ़िया होता है। और दोस्तों इसमें डॉक्सीसाइक्लिन भी सौ एम जी होता है जो कि एक एंटीबायोटिक होता है। तो इसका इस्तेमाल आप फोड़ा, फुंसी, मुहासे, फुंसियाँ, घमौरियाँ यदि किसी को हैं तो इन सभी समस्याओं में हर त्वचा रोग में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। खासकर लड़कियों के जो चेहरे पर इन्फेक्शन हो जाता है, स्किन इन्फेक्शन हो जाता है, वो भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल अपने त्वचा रोग में या चेहरे की कोई समस्या है तो उसमें इसका इस्तेमाल कर सकती हैं और उसका लाभ उठा सकती हैं, लेकिन डॉक्टर की देखरेख और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। और दोस्तों इसका, इसका इस्तेमाल जो गर्भवती महिलाएं हैं, जो अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं, वो महिलाएं इसका इस्तेमाल डॉक्टर की देखरेख के बिना बिल्कुल भी ना करें। और दोस्तों इसके अलावा इसके अलावा दोस्तों जो बच्चों की घमौरियाँ निकल आती हैं, दाने निकल आते हैं और फुंसियाँ निकल आती हैं बच्चों के, उसको ठीक करने के लिए भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों डॉक्सीसाइक्लिन टेबलेट भी आती है, आप उसका भी इस्तेमाल इनमें से कोई भी समस्या है उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आज आपको कैप्सूल के बारे में जानकारी दे रहा हूं। तो कैप्सूल के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके फ़ायदे के साथ साथ हर दवाई की तरह कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं, इसके हैं, कुछ दुष्परिणाम भी होते हैं, उनके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। तो दोस्तों ये जो मैंने आपको डोज बताई है, एक कैप्सूल सुबह एक कैप्सूल शाम को, यह 18 साल से ऊपर वालों के लिए और जिनका वजन कम से कम 50 किलो हो वो लोग इस कैप्सूल को सुबह शाम एक एक कैप्सूल खाएं। बच्चों को इसका इस्तेमाल कितना करना है या डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही इस्तेमाल करें। और प्रेग्नेंट लेडी जो हैं, गर्भवती महिलाएं या जो अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं, वो इसका सेवन डॉक्टर की देखरेख और परामर्श के बिना बिल्कुल भी ना करें।
तो दोस्तों बात करते हैं इससे इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट में मरीज को उल्टी हो सकती है, चक्कर आ सकता है, किसी किसी को लूज मोशन हो सकता है। तो इनमें से कोई भी समस्या है तो आप इसका इस्तेमाल बंद करके तुरंत ही अपने डॉक्टर से संपर्क करें। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज जो मैंने आपको doxylab कैप्सूल के बारे में जानकारी दी है वो आपको पसंद आई होगी, समझ में आई होगी। तो दोस्तों आपसे फिर से एक बार अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आने वाले हर नए वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो से इजाज़त दीजिए, मिलेंगे फिर किसी दिन नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, आपका परिवार स्वस्थ रहे, यही मेरी ईश्वर से कामना है। मिलेंगे फिर किसी दिन, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।